माउस के वो सारे बटन्स होते हैं, जिससे आप अपना माउस चला सकते हैं, इन बटनों को बोला जाता है माउस कीज, अब माउस कीज की क्यों जरूरत पड़ी जब हमारे पास माउस पहले से है ही और बजार में बड़े आराम से मिलता है, तो मैं आपको बता दूँ कि यह अब क्योंकि माउस कीज की अब किन जगों पर माउस की का इस्तेमाल कर सकते हैं, जहां पर आपको बहतरी ड्रोइंग्स बनानी हो, कुछ ऐसे सॉफ्ट्वेर होते हैं, जैसे आटोकेट है, या फिर कुछ ऐसे लोग जो कि माउस को पकड़ने में अक्षम होते हैं, उन को माउस की की अविशिकता होती है, कुछ ऐसी जगे पर अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं, जैसे बस में बैठके जा रहे हैं, या प्लेन में बैठके जा रहे हैं, जहां पर ज्यादा बाइब्रेशन है, तो अब वहां पर भी आप माउस की का इस्तेमाल कर सकते हैं, माउस से करते हैं तो आपको दबाना है अपना लेफ्ट साइड का अल्ट और शिफ्ट वेटन उसके साथ में आपको प्रेस करना है नम लोग को जैसे ही आप प्रेस करेंगे एक बीब की साउंड होगी और यहां पर आपका डायलोग बॉक्स ओपन हो जाएगा यहां पर लिखा होगा तो यहां पर आपको करना है यह और जैसे ही आप यह करेंगे तो नीचे देखेंगे टास्क बार में यहां पर एक माउस की का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा अब इसकों थोड़ा सा डबल क्लिक करके देख लेते हैं कि मैं कौन-कौन से ऑप्शन यहां पर मिलते हैं इसके बाद यहां पर आपको मिलती है पॉइंटर स्पीड जिसमें के टॉप स्पीड दी गई है और इन दौनों को आप अपने मर्जी के साब से घटा या बढ़ा सकते हैं और इसके बाद हमें यहां पर आप्शन मिलता है होल्ड डाउन कंट्रॉल तो स्पीड अप एंड इसका मतलब यह है कि आप अपने कीबोर्ड की कंट्रॉल और शिफ्ट की से अपने माउस की स्पीड को भी मैंटेन कर सकते हैं इसके बाद हमें ऑप्शन मिलता है यूज माउस की वेन नमलोक इस ओन और आफ अब यहां पर यह जो आप्शन है आपको बड़ा सो समझ कर चू क्योंकि अगर आपका नमलोक आफ रहेगा तो आप नमबर बटन पर काम नहीं कर पाएंगे और अगर आउन कर देंगे तो माउस की अपने आप डिसेबल हो जाएगी और आप नमबर की का इस्तवाल कर पाएंगे यहां से हम इसे आफ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और यहां से आफ कर लीजिए अब आप देखें कि आपके जो बीच के सारे नमबर से हैं यानी 1,2,3,4,5,6,7,8,9 यह सारे नमबर आपके माउस के करशर को मूव कराने के लिए हैं अगर हम 8 प्रेस करते हैं तो आपका करशर जो है उपर की तरफ जाएगा अगर 2 प्रेस करते हैं तो न करेंगे तो आपका करशर उपर जाएगा और लेफ्ट में जाएगा इसी तरह के से 1 और 3 भी काम करते हैं यानि यह नीचे जाएगा और लेफ्ट में जाएगा और 3 प्रेस करने पर यह नीचे जाएगा राइट में जाएगा तो यह जो सारे एंगल्स हैं आप माउस को बड आप नीचे देखे कि आपके माउस के आइकन में जो राइट साइट वाला बटन है वो डार्क है. अब आपके कीबोर्ड के नमपैट के उपर तीन बटन दिये होते हैं. पहला अबलिक का, दूसरे स्टार का और तीसरा माइनस का. जब आप अबलिक को प्रेस करते हैं तो यह जो की है वो बदल जाती है और राइट से लेफ्ट में आ जाती है और जब आप माइनस की को प्रेस करते हैं तो यह लेफ्ट से राइट में आ जाती है. तो यहां पर आप mouse key को ले जाएए अपने folder पर और यहां पर देखे selection आपका होना चाहिए left click पर अब आप 5 button को दो बार press कीजिए और आपका folder open हो गया अगर आपको single click करना है किसी folder या icon पर तो आपको 5 press करना है तो इसे आप select भी कर सकते हैं और अगर आपको double click करनी है तो आपको plus button को press करना है लेकिन यह करना काभ है जब आपके mouse key में जो dark area हो वो left button पर हो अब इस button को हम change कर लेते हैं आप देखें कुछ इस तरीके से आप जो area है वो बदल गया है अब वो जो button है जो press होगा वो right की जगे left में आ गया अब जब भी आ जा सकते हैं यहाँ पर देख रहा है ms word की file है और मुझे drag करके यह new folder 2 में ले जानी है तो मैं इसे कैसे ले जाओंगा तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो mouse की clicks है उनको change करूँगा इसको मैं left click पर select कर लूँगा उसके बाद अपने mouse key से इस file पर जाओंगा और यहाँ से 5 button press करके इसको select कर लूँगा अब इसके बाद अब मुझे इसको पकड़ के ले जाना है जैसे आप mouse की left click को press करके और इसको drag करके ले जाते हैं तो आप zero button को press करेंगे एक बार तो यह जो file है वो lock हो जाएगी आपके mouse के cursor के साथ में अब आप इसे जहां भी ले जाना चाहे है और जिस भी folder में आप इसे drag करके छोड़ना चाहें वहां ले जाकर आपको simple press करना है अपने num lock का जो point बटन होता है वो तो एक बार में जो आपकी file है वो आपके folder में चली जाएगे folder को हम five button से प्रेस करके open करके देख लेते हैं यहाँ पर वो file आ गई है तो यह जो सारा काम हमने किया है यहाँ पर यह किया है keyboard की मदसे और यहाँ पर हमने इस्तमाल की है वो सारे पंधरा बटन्स